Hey guys, welcome back to a new video दोस्तों, स्मार्टफोन की जब बात आती है तो हम सब के दिमाग में आइफोन जरूर आता है और आइफोन में भी जो प्रीमियम मॉडल्स हैं जैसे आइफोन प्रो मॉडल्स वो ड़सेंट क्रेव इट चार लाग का 23.4 परसेंट में लगबग 25 परसेंट एक लाग रुपए होता है जितना लगबग कॉस्ट होता है का आइफोन 14 परो का वेर आइजन कंट्रीज लाइक स्विट्जल लाइन, सिंगापूर, यूस, यूए, यूके, आस्टेलिया यहां पे जो कॉस्ट है वहाँ के सिटिजन के एवरेज अनौल सेलरी का 3% से भी काम है कैनाडा में 3% है, होंग कॉंग में 3.2% है, पाकिस्तान में 104.1% है, नाइजेरिया में 105.3% है, वेनिजवेला में 59% है, फिलिपिन, तर्की में 34% है तो मेरे दिमांग में सवाल आया कि ऐसा क्यों है, तो इसके पीचे दो रीजन है, पहला, वहां के जो सिटिजन्स हैं, उनका एवरेज अनौल सेलरी कितना है, वो अलग-अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, कि एकनोमिक ऑपरचुनिटी कितनी है, बिजनसे वगरा कैस चाइना, जपान, ऐसे देशों में कॉमपोनेंट्स मैनुफक्चर किया जाते हैं आइफोन के, और यह सारे मैनुफक्चर होके, टाइवान में आते हैं, तो फिर मेरे एन चाइना क्यों लिका रहता है, अकरिग पिछले कई समय से ऐसा हो रहा है, कि ताइवान के साथ इसेम हो रहे है आईफोन की पर यहां पर मेजरली देखा गया था पहले कि आईफोन 11 12 13 ऐसे ही आईफोन अब बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता अब बाहर से इंपोर्ट हमने जैसे ही किया तो यहां पर जो डायनमिक्स है वो कुछ ऐसा हो जाता है आपल इगर है कि अपना मार्केट शेयर बढ़ाना है यहां कि यूजरं अइफोन को खरीदने के लिए तो गवर्मेंट देखती है कि आप इँगर बेचने के लिए आप इगर खरीदने के लिए अगर आईफोन वह नहीं लाके बेचते तो हमारे देश में जो फोन एड होगा जो कि 1,00,000 प्लस 22,000 मतलब फोन का कॉस्ट 1,00,000 हो जाएगा प्लस 18% GST और 1,00,000 और फाइनल जो कॉस्ट आएगा और 1,00,000 वो पूरा प्राइस यूजर को पे करना पड़ेगा जिसके वज़े से मार्केट शेर भी थोड़ा काम हो जाएगा तो यह कंपनी के लि इसलिए जाए आईफोन के अंदर अब से हमभी इसमें लेना चाहते हैं कमपनी का कि हम धी मैनेफच्चर करेंगे या एसेमबल करेंगे लेकिन इंपोर्ण कम नहीं क्या हो रही है तो क्या आईपों का कॉस्ट कम हो जाएगा नहीं ऐसा देखा गया तो बहुँ में एक सभी है कि वो एक luxury brand है तो cost अगर कम कर देंगे तो negative साबित होगा उनके लिए price उतना ही रहने दिया उन्हें लेकिन जो import duty वगरा cut हुआ वो सब apple के pocket में जाने लगा as profit तो cost होगा कब कम apple का राधर आइफोन का आइफोन का cost कम अब होगा जब टाटा ने take over कर लिया है पूरा manufacturing और जो components हैं वही इंडिया में बन लएंगे जो कि तमिल नाडू में एक plant जहां पे बहुत सारे labor force टाटा ने hire किया है components बनाने के लिए आइफोन का जिससे actually cost कम होगा विस्ट्रॉन का बैंगलूरू में था plant जो कि apple ने take over कर लिया जिसके वज़े से अब महां पे पहले अब 15 15 प्लस भी होने की बात है इस साल 15 series launch हो जाएगा तो expected है कि आइफोन के cost दीरे दीरे और कम होंगे और actually थोड़े कम होने भी लगे है इसलिए आप भी अगर बाहर जाके देखोगे तो बहुत frequently आपको आइफोन दीखेंगे पहले दिखते ही निते मुझे याद है लेक एक्सपेक्टेड है कि धीरे धीरे और आइफोन का प्राइस कम होगा financial year 22 23 में 7 बिलियन डॉलर का आइफोन मैनुफाक्चर हुआ इंडिया में यह ग्लोबल आइफोन मैनुफाक्चरिंग का 7% है जो कि financial year 21 में सिर्फ 1% था इवन आपल का प्लान है कि जो ग्लोबल आइफो नहीं है इंडिया में लेकिन कंपनी लाइक फॉक्स कॉन पेगा ट्रॉन ये और ज्यादा अपना बिजनस बढ़ा रही है आपल के प्लान है 200 मिलियन डॉलर इंवेस्ट करके प्लांट सेटप करना तेलंगाना में जहां पे एरपॉड मैनुफाक्चर होंगे और किया जा रहा है कि आने वाल टाइम में टाटा फॉक्स कॉन और पेगा ट्रॉन के बिजनसेश को भी इंडिया में टेक ओवर कर लें पर लेट सीओ टिम कुक ने भी आपल का जो ऑफिशल स्टोर लांच किया इंडिया में वहां पे कहा था कि आम हो रहा है इंडिया में इंडिया इस ग्रोइं बाइ 45 पर यह इसके अलावा डू यू एफ और आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इन चीजों को लेकर जो भी आपके थौट्स और पीनियन व्यूस पूट पर इंडियू कर सकते हो वहां पर भी कॉंटेंट पोस्ट होते रहते हैं इसके अलावा अगर आप концeptual videos देखना चाहते हो तो फिर आप लेफट वाले playlist पे लिए करके देख सकते हो और अगर आप product रिव्यूस देखना चाहते हो तो राइट वाली वीडियो पर प्लेडिस पर क्लिक करके देख सकते हो आए मिलता हूँ दौस्ता आपसे आगले वीडियो में थाक् प्रोच्छ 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 वाच्ट अजया थाजर क्याओत।